नमस्कार व्यूअर, Monalisa Cheek में आपका स्वागत है। आज हम पिंपल्स की यानी मुहासे की बात करेंगे। मुहासे त्वचा से संबंधित एक आम स्थिति है जो अधिकांश लोगों को कभी न कभी प्रभावित करती है। इसके कारण धब्बे, तैलिए और छूने पर दर्द और गर्म त्वचा जैसी समस्याएँ हो सकते हैं। मुहासे हमारे शरीर में सबसे अधिक इन जगहों पर विकसित होते हैं, जैसे चेहरा। मुहासों से ग्रस्त लगभग सभी लोगों में प्रभावित होते हैं। पीठ, इसमें 15 परसेंट लोग प्रभावित होते हैं। छाती, इसमें भी लगभग 15 परसेंट लोग प्रभावित होते हैं। मुहासों के प्रकार। मुहासे होने पर धब्बों के छह मुख्य प्रकार होते हैं। ब्लैक हेड, छोटे काले या पीले दाने जो त्वचा पर विकसित होते हैं, उनमें गंदगी नहीं होती, लेकिन रंग में काले होते हैं, क्योंकि बालों के रोम की अंदरूनी परत रंग का उत्पादन करती है। व्हाइट हेड, ब्लैक हेड के ही जैसे दिखते हैं, लेकिन ज़्यादा कठोर हो सकते हैं और दबाने पर खाली नहीं होते हैं। पेप्यूल, छोटे लाल गांठ जो छूने पर संवेदनशील या पीड़ादायक महसूस होते हैं। पोस्ट्यूल, यह पैप्यूल के समान लेकिन केंद्र में एक सफ़ेद टिप होता है जो मवाद के इकट्ठा होने के कारण होता है। गांठ, बड़ी कठोर गांठें जो त्वचा की सतह के नीचे बनती है और दर्दनाक हो सकती है। सिस्ट, मुहासों के कारण सबसे गंभीर प्रकार का धब्बा। ये मवाद से भरी हुई बड़ी गांठ हैं जो फोड़े के समान दिखते हैं और इनसे ना मिटने वाले निशान बनने का ज़्यादा जोखिम रहता है। देखा दोस्तों, मुहासे हमारे लिए एक सामान्य प्रक्रिया है, लेकिन यहाँ पे मुहासे क्यों होते हैं? कहा जाता है मुहासे आमतौर पर यौवन के दौरान हार्मोन के स्तर में परिवर्तन से जुड़े होते हैं, लेकिन यह किसी भी उम्र में शुरू हो सकते हैं। कुछ हार्मोन त्वचा में बालों के रोम के बगल में तेल बनाने वाली सीबम ग्लैंड, जो एक प्रकार के तेल का उत्पादन करती है। आमतौर पर यह असामान्य सीबम।
पी एक्ने नामक हानिरहित त्वचा जीवाणु की गतिविधि को बदल देता है, जिससे ये अधिक आक्रामक हो जाता है और सूजन और मवाद का कारण बनता है। हार्मोन बालों के रोम की अंदरूनी परत को भी मोटा करते हैं, जिससे छिद्रों में रुकावट आती है। त्वचा की सफ़ाई इस रुकावट को दूर करने में मदद नहीं करती है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि इनसे कौन प्रभावित होता है। किशोरों और कम उम्र के वयस्कों को मुहासे होना बहुत आम है। 11 से 30 वर्ष की आयु के लगभग 80 परसेंट लोग मुहासों से प्रभावित होते हैं। 14 से 17 वर्ष की लड़कियों में और 16 से 19 वर्ष की उम्र में लड़कों में मुहासे सबसे आम हैं। अधिकांश लोगों को कई वर्षों तक मुहासे आते जाते रहते हैं और उम्र बढ़ने पर उनके लक्षणों में सुधार होना शुरू हो जाता है। जब व्यक्ति अपने उम्र के बीसवें वर्ष के मध्य पड़ाव पर पहुँचता है तो अक्सर मुहासे चले जाते हैं। मुहासे तब होते हैं जब त्वचा के छोटे छोटे छिद्र, जिन्हें रोम या हेयर फॉलिकल्स कहा जाता है, अवरोधित हो जाते हैं। सिबेसियस ग्लैंड आपकी त्वचा की सतह के पास पाई जाने वाली छोटी ग्रंथियाँ हैं। ये ग्रंथियाँ बालों के हेयर फॉलिकल्स से जुड़ी होती है, जो कि त्वचा के वो छोटे छिद्र हैं जिनमें से बाल उगते हैं। वसामय ग्रंथि बालों और त्वचा को चिकना बनाती है ताकि उन्हें सूखने से रोक सके। यह शिवम नामक एक तैलीय पदार्थ का उत्पादन करके ऐसा करती है। मुहासे से होने पर ग्रंथियाँ बहुत अधिक शिवम का उत्पादन करना शुरू कर देती है। यह अतिरिक्त शिवम मृत त्वचा कोशिकाओं के साथ मिलता है और ये दोनों पदार्थ हेयर फॉलिकल्स पर एक ढक्कन बनाते हैं। यदि बंद रोम त्वचा की सतह के करीब है तो यह बाहर की ओर उभरता है, जिससे एक व्हाइट हेड बनता है। इसके अलावा बंद रोम त्वचा पर खुलकर ब्लैक हेड बना सकते हैं। आमतौर पर त्वचा में रहने वाले हानिरहित बैक्टीरिया बंद रोम को दूषित और संक्रमित कर सकते हैं, जिससे पैप्यूल, पस्ट्यूल, सिस्ट बन सकते हैं। तो दोस्तों, अभी आपने मुहासे के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त की। अगर यह आपके लिए कुछ फ़ायदेमंद हो तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक्स.